बिसमें लहरा मान रहीम, असलामेकूम, गॉलब्रेडर का टॉपिक हमने स्टार्ट किया हुआ था, सबसे पहले हमने गॉलब्रेडर की अनाइटमी को और उसके जो सोनोग्राफिक फीचर्स थे, सोनोग्राफिक अनाइटमी थी, उनको डिस्कुस किया था, उसके बाद गॉल कि पितोलगिस हैं, जिनमें कार्सिनोमा जाते हैं, पोलिप्स आते हैं, काल्स्टोन से हम कैसे डिफ्रेंशियेट करेंगे, सबसे पहले तो एक जनरल ओवर्भ्यू ले लेते हैं, कि गॉलब्रेडर जो है, वो इंटस्टाइन की बीच में पढ़ा होता है, कि इसका काम क्या होता है की की बाई को स्चोड करता है जो के लिवर से प्रोड्यूस हो रहा होता है और उसको तब तक視 टोर करता है जब गॉल्ब्रेडर कम्प्लीट्ली एम्टी नहीं होगा, थोड़ा थोड़ा जो बाइल का पोर्शन है वो अंदर रह जायेगा, तो काफी देर तक गॉल्ब्रेडर में पढ़ा रहने की वज़ा से, जो उसके कंपोनेंट्स हैं, वो कठ्थे हो जाते हैं, वो थिक हो जाते हैं, और थिक होकर जो है वो गॉल्ब्रेडर स्लज बना देते हैं, इसमें जो मेन कंपोनेंट्स होते हैं, वो केल्शियम, बिलरोबिनेट, ग्रानियूल्स हैं, और कोलेस्रोल क्रिस्टल्स हैं, जो मिलकर थिक विसकस बाल बना देते हैं, जिसको हम स्लज कहते हैं. बिसिकली ये low level homogeneous echoes है जो हमें गॉल ब्रॉनर में मिलती है mostly लेकिन कभी-कभी ये high level echoes भी हो सकती है low level to high level non-shadowing reflectors है यानि इनका shadow नहीं होता ये वाली जो इनकी characteristic है ये इनको gallstone से differentiate करती है कि इनका कोई shadow नहीं होता sludge का shadow नहीं होता gallstone की shadowing होती है ये अगर हमें gallbladder में कोई मिल रहा है low level echoes ये मिल रही है high level echoes मिल रही है और उनमें shadow नहीं है तो हम उसको gallstones को exclude करते हैं कि उसमें से फिर वो sludge हो सकता है लेकिन अगर shadow है तो फिर वो confirm जो है वो gallstones है mostly ये gallbladder की dependent wall होती है उस पर layered होता है और layered होकर ये bile sludge level बना देता है यानि posterior wall के साथ ये layered होगा और interior wall ये superior ली जो हमें bile ऐनी कोई नजर आएगा तो उसको हम bile sludge level कहते हैं और इसलिए इस को ल्ट्रसॉंट पर हम fine कर सकते हैं कभी-कभी ऐसे भी होते है कि gallbladder का entire human है वो भरा हुआ होते है पूरा gallbladder जो है वो sludge से भरा हुआ होगा ऐसे भी होते है कुछ पर ऐसे होते है कि sludge जो है वो mass like shape में आ जाता है mass like aggregates बनाते हैं जिसको हम sludge walls कहते हैं और tum effective sludge कहते हैं mostly तो यह layered form में नीचे ऐसे बस बढ़ा हुआ है न तो कभी-कभी यह mass like shape में आ जाता है और क्यूंकि हमने देख लिया पहले कि इसका shadow नहीं होता कभी-कभी sludge में जो है वो stones भी हो सकते हैं साथ में इसके और उन stones का shadow होगा तो वहाँ पर हमें पता चल जाएगा कि यह sludge भी पढ़ा हुआ है और यह sludge के अंदर जो है दो तीन चार जो है यह stones भी पढ़े हुए क्यूंकि उनके shadow हमें मिल रहे होंगे कुछ cases में ऐसे भी होता है कि जो sludge के crystalline components होते हैं उसके non-dependent portion में यानि जो bile है उसमें swim कर रहे होंगे और उसमें जो है वो comet tail artifact प्रोड्यूस होगा जिसको stone से confuse नहीं करना अब stone में और यह जो crystalline components हैं sludge के इनमें कैसे differentiate करेंगे जो sludge के crystalline components हैं इनका comet tail artifact आएगा और जो stones होंगे इनका twinkling artifact आएगा यह दो artifacts हैं comet tail artifact और twinkling artifact त्विंकलिंग artifact जो है वो हमें doppler पर मिलता है वहाँ पर twinkling artifact मिलेगा तो confirm है कि यह बीच में microlithiases हैं अगर crystalline components होंगे तो उनके comet tail artifact होंगे यह बहुत अच्छा हमीज है जिसमें सारी labeling भी हुई हुई है सबसे पहले तो interior side पर यह interior abdominal wall आ रही है उसके नीचे lever का थोड़ा सा part है फिर यह gallblader है ट्रांसफर्स में gallblader की wall है उसके नीचे यह bile पढ़ा हुए सारा और इसके dependent wall के साथ यह layered है sludge अब sludge में जो है यह हमें नीचे shadow मिल रहा है कि इसमें stones है और यह ecogenic focae with posterior shadowing हमें मिल रहे है sludge में next image है इसमें longitudinal gallblader हमें मिल रहा है longitudinal view है यह bile sludge level इसको हम कह सकते है सुपीरियरली हमें यहां पर bile नज़र आ रहा है जो के anecoic है और यह layered हुआ है यहां पर sludge low level homogeneous echoes है और इसमें जो है यह तीन calculus पढ़े हुए जिनके posterior shadows भी है अब यहां पर clearly आप जो है differentiate कर सकते हैं कि यह सारा bile है और यह तीन जो है यह calculus है इनका shadow है bile का shadow नहीं है transfer view है और इसमें जो layer farm में जो है यह bile पढ़ा हुआ है sorry sludge पढ़ा हुआ है यह bile जो है यह उपर bile sludge level बन रहा है यहां पर यह image है तो इसमें गॉलब्रडर का longitudinal view है और यहां पर जो गॉलब्रडर है हो completely sludge से fill हुआ हुआ है completely filled है और इसमें जो है वो चोटे-चोटे से crystals भी हमें नज़र आ रहे हैं लेकिन यहां पर कोई comet tail artifact हमें नहीं मिल रहा और क्यूंकि डॉप्लर भी नहीं है तो यहां पर कोई twinkling लिंग करती है कि sludge है अब sludge के अंदर यह काफी सारे जो है वो tiny crystals पड़े हुए जिनके comet tail artifact भी आ रहे हैं जब Doppler डाला तो वहां पर हमें कोई भी twinkling artifact नहीं मिल रहा मतलब कि यह खुद उसके crystals हैं बाइल के खुद अपने जो कलेस्ट्रोल crystals हैं यह वो हैं जिनका इसमें कोई भी जो है वो twinkling artifact नहीं मिल रहा डॉपलर पे तो confirm जो है यह जो sludge के अपने crystalline components हैं बाइल के यह वो हैं जो comet tail artifact प्रोड्यूस कर रहे हैं यहां पर तीन images हैं जिसमें mass like shape में जो है कुछ low level echoes पड़ी है यहां पर थोड़ी सी posterior shading भी आ रही है जो confirm का रही है कि अंदर कुछ stones भी पड़े होंगे इस image में भी जो है mass like low level echoes है और यहां पर भी mass mass पड़ा हुआ है तो यह tum effective sludge होगा जो के mass like shape में embedded हुआ हुआ है इसमें यह tiny crystals भी embedded है तो इसको हम tum effective sludge कहेंगे जो के सिर्फ layered नहीं है बलके mass like shape में आ गया हुआ है membranous sludge typically sludge जो है वो बिलको low level homogeneous echoes होती है लेकिन कभी-कभी जो है वो inhomogeneous भी हो जाता है और इसमें जो है वो ecogenic bands हमें मिल सकते हैं जो के sludge membranes के साथ confusing भी हो सकते हैं sludge membranes क्या होती है यह gallbladder की wall की pathology है gangrenous हो जाता है gallbladder उसकी wall की perforation हो जाती है जिसमें sludge membranes बन जाती है तो यह उसके साथ confusing हो सकता है patient की clinical history के साथ जो है वो correlate करके देखेंगे हम लोग यह gallbladder का longitudinal scan है इसमें एक calculus पड़ा हुआ है with posterior shade wing gallbladder की neck में और यह यहां पे low level echoes आ रही है homogeneity और यह यहां पे membrane सी बन रही है membranous sludge है यह लेकिन sluft membranes के साथ यह confusing हो सकता है how to differentiate sludge from gallstones polyps and carcinoma यहां पे सबकी जो है थोरो थोरी से characteristics बताई गई है जिनकी अगर आप समझ लें तो आप इसली जो है वो sludge को इंसाथ से differentiate कर सकते हैं gallstone का shadow होता है sludge का shadow नहीं होगा इससे हम sludge को gallstone से differentiate कर लेंगे sludge जो है वो mobile होता है mostly polyps और tumors जो है वो mobile नहीं होता है उनमें movement नहीं होती वो अपनी जगह पे stick रहते हैं adherent रहते हैं यह characteristic जो है यह इसको polyps और tumor से differentiate करती है लेकिन बहुत कम ऐसे भी होता है कि gallbladder में जो sludge पड़ा होता है उसकी हमें ऐससे कोई mobility नहीं मिलती जब हम patient की position change करते हैं तो उन cases में हम follow up scan रख लेते हैं कुछ weeks के बाद जब patient कुछ weeks के बाद आएगा तो हम previous scan के साथ compare करके देखेंगे कि तक sludge की क्या sorry जो भी mask बड़ा हो है वो sludge है वो carcinoma है या polyp है तो उसकी क्या position है उसकी location क्या है अगर तो location same है तो फिर obviously वो polyp होगा और अगर वो उसकी location जो है वो पहले से change हो गई है तो वो mobile है वो तो वो गॉल प्लेडर का sludge होगा अगर उसकी appearance में change आ रहा है तो फिर इसके थ्रू जो है वो हम neoplasm से या carcinoma से इसको differentiate कर सकते हैं कलर डॉपलर स्टेडी कलर डॉपलर imaging जो है वो भी हम use करते हैं अगर तो हमें कोई mass पढ़ा हुआ है गॉल प्लेडर में और वो हम कह रहे हैं शायद ही tum effective sludge है लेकिन अगर उसमें हमें blood flow मिल गया है तो tum effective sludge को हम differential diagnosis में से निकाल देंगे क्योंकि tum effective sludge में हमें blood flow नहीं मिलेगा कोई carcinoma होगा तो उसमें blood flow मिल सकता है लेकिन अगर blood flow नहीं मिल रहा हमें एक mass पढ़ा हुआ गॉल प्लेडर में और उसमें कोई blood flow नहीं है तो वो favor करेगा sludge को लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि completely कोई carcinoma हमने exclude कर दिया है क्योंकि जब tiny कोई abnormality है कोई small abnormality या pathology पढ़ी है गॉल ब्लेडर में तो उसमें viscularity जो है वो doctor studies पे नहीं भी आती तो कभी भी अगर कोई small pathology है तो उस पे हमने carcinoma को exclude नहीं करना carcinoma भी हो सकता है इसके इलावा intraluminal blood और पस जो है उनकी भी इसी तरह से करेक्टरिस्टिक्स होती है कि वह में low level low level जो है वो adherent wall पे मिल सकता है तो उसे हम gallbladder sludge के साथ जो है वो misunderstand कर सकते हैं अच्छा जी इसमें जो है longitudinal scan है gallbladder का lumen completely sludge से भढ़ा हुआ है tiny crystals है इसमें और यह 3 mm से ज्यादा बड़ा crystal भी बढ़ा हुआ है calculus बढ़ा हुआ है क्यूंकि इसका हमें बहुत prominent shadow मिल रहा है अब यह tiny crystals हो है यह यह या तो bile के या sludge के अपने वो crystalline components हो सकते हैं या microlythesis हो सकते हैं जब doubler studies पर देखा तो इसमें सारा twinkling artifact आ रहा है जो के confirm कर रहा है कि यह microlythesis है और इसमें कोई comet tail artifact नहीं मिल रहा मतलब यह के यह microlythesis ही है एक पर दुबारा जो है यह सारी characteristics को एक slide में combine करके देख लेते हैं थोड़ा सा confusing हो गया लेकिन जब थोड़ा से एक दो बार पढ़ेंगे आप इन चीज़ों को तो यह बहुत easy हो जाएंगे आपके लिए gallbladder sludge जो है वो low level homogeneous echoes होती है जो कि gallbladder की posterior wall पर layered होती है और ज्यादा तर जो है वो fluid fluid level या bile sludge level बनाती है जब patient move करता है तो patient की movement के साथ यह sludge जो है यह भी अपनी position change करता है sludge जो है वो कोई भी shadow cause नहीं करता जब तक कि इसमें gallstones ना होगा gallstones होगे तो सिर्फ gallstone का shadow होगा sludge का फिर भी कोई shadow नहीं होगा sludge जो है वो mass-like form भी बना सकता है mass-like aggregates भी बना सकता है liens भी बना सकता है जिसको sludge wall है tum effective sludge कहते हैं और उसमें हमें common tail artifacts भी मिल सकते हैं अब जो tum effective sludge होगा उसकी क्या characteristics हैं hypo-ecogenic well-defined intraluminal mass होगा posterior sharing नहीं होगी इसकी कोई internal vesicularity नहीं होगी जब तक के internal vesicularity नहीं होगी sludge में लेकिन हमें इसमें twinkling artifact मिल सकता है जब micro lithiases होगे micro lithiases हैं अंदर तो twinkling artifact मिलेगा लेकिन अगर common tail artifact मिल रहा है tum effective sludge है तो उसमें कोई इसकी internal अपनी vesicularity नहीं होगी mobility जो है इसमें वो depend करती है mostly जो है वो mobile होता है तिकिन कभी-कभी हमें इसकी movement नहीं भी नजर आती तो उसमें जो है वो differential diagnosis में polyps और gallbladder carcinoma आ जाता है इसमें फिर वही है कि follow-up scan पर हम इसकी location और shape को देखकर इसको differentiate करेंगे गॉल्स ब्लेडर की जो clinical significance है इसको देखने की gallbladder sludge को वो ऐसेच clear नहीं है कि gallbladder sludge को हमें देखना बहुत जरूरी क्यों है लेकिन कुछ cases ऐसे भी होते हैं जिसमें जो stone formation होती है gallstone formation होती है उसकी early stages होती है sludge की sludge बने का पहले उसके बाद आजसे इस तर जो है वो gallstones बन जाते हैं तो इसलिए इसको डिफ जो है वो diagnose करना जरूरी है इसके इलावा अगर किसी बहुत सारे minor cases ऐसे होती है जिसमें patient को pincretitis हो गया कोई unknown region का कुछ समझ नहीं आ रहा क्या हुआ इसको suddenly क्यों हो गया तो उसमें जो है वो हमें sludge मिल सकता है और corberis sludge को जो है वो diagnose हम करेंगे और उसमें biliric crystals जो है वो pincretitis cause करेंगे तो उसमें जो है वो sludge की थोड़ी importance हो जाती है कि हाँ यह complications cause कर सकता है लेकिन ऐसाच sludge की कोई बहुत जादा complications नहीं होती है mostly यह asymptomatic होता है जब यह symptoms cause करता है तो यह जो gallstones के symptoms होते हैं सेम वही symptoms sludge में भी आ जाते हैं differential diagnosis gallbladder polyp, gallstones, gallbladder carcinoma, intraluminal blood और pus जो है यह इसके differential diagnosis है पहले हमने देख लिया था क्रीबन की gallbladder polyp जो है वो adherent होते हैं वो और के साथ move नहीं करते हैं जबकि sludge जो है वो movable होता है gallstones के shadows होते हैं इनकी shadow cause करेंगे जबकि sludge का कोई shadow नहीं होता carcinoma से भी जो है वो हम कैसे differentiate करेंगे कि इनकी appearance जो है वो change हो जाती है इसमें और interluminate blood और pus जो है वो सेम वैसी characteristics शो करते हैं जैसे कि sludge क्यों होती है तो इसमे clinical history को हम देखेंगे एक शोटा सा topic था गॉल्प्रेडर sludge का मिशाला next भी हम जाए वो गॉल्प्रेडर की कुछ most common pathologist को देखकर फिर आगे next किसी और organ की तरफ move करेंगे अलाव देखेंगे